आज 25 जुलाई है। सीयूईटी का पहला एग्जाम जो है वो 15 मई को हुआ था और एनटीए की गाइडलाइन के हिसाब से आपका रिजल्ट 30 जून को दे देना था। जो एग्जाम 15 मई को हुआ था उसका प्रोविजनल आंसर की जो है वो 7 जुलाई को दिया गया और साथ ही साथ जो है साथ ही साथ 19 जुलाई को री एग्जाम कराया गया, जिसका रिवाइज आंसर की जो है वो 23 जुलाई को दिया गया। जब 23 जुलाई को रिवाइज आंसर की आया तो हमें लगा कि 25 जुलाई तक फाइनल आंसर किया जाएगा, पर आज है 25 जुलाई और अभी तक फाइनल आंसर की का कोई नामो निशान नहीं। मैं नीतीश नंदनी Basic Siksha के इस ऑनलाइन परिवार में आपका स्वागत करता हूं। आपको लग रहा होगा कि लोगों को अपने बहुत स्पेशल पर्सन का डेट ऑफ बर्थ याद रहता है या तारीखें याद रहती हैं, लेकिन ये तारीखें इतनी बार घूम चुकी हैं मेरे जहन से, मेरे दिमाग से, मेरी जुबान से आप तक पहुंच चुकी हैं कि ये तारीखें मुझे भी याद हो चुकी हैं। इस तारीखों में मेरा कोई स्पेशल नहीं है, लेकिन अगर कुछ स्पेशल इन तारीखों से जुड़ा है तो वो है आप, आप और आपका भविष्य, आपका आने वाला कल, जो मजबूर होकर के मुझे यहां पर आने के लिए मजबूर करता है कि मैं आऊं और आपके लिए कुछ ना कुछ, कोई ना कोई एक ऐसा रास्ता सुझाऊं, कोई ना कोई एक ऐसी खबर आप तक पहुंचाऊं कि जिससे लगे कि कुछ तो तसल्ली मिले, डूबे को कुछ तो सहारा हो। इन सब बातों पे मुझे बस एक लाइन याद आती है कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए और इस एनटीए के ऑफिस से अब रिजल्ट निकलनी चाहिए। तो अब रिजल्ट निकाल दीजिए मेरे लाल, रिजल्ट दे दीजिए एनटीए, अगर आप जहां भी बैठे हैं आंसर की दे दीजिए। और आप पीछे थंबनेल देख रहे होंगे, मैं इस वीडियो में आपके पास न्यूज कटिंग या किसी के दो बच्चों के द्वारा कही गई बातें या कुछ भी लेकर के नहीं आया हूं। आज मैं सीधे एनटीए ऑफिस फोन करूंगा, उनसे बात करूंगा और उनके सामने आपसे इस वीडियो में पूछूंगा, आप खुद भी सुनेंगे कि वो क्या चाहते हैं कि रिजल्ट कब दिया जाए, वो क्या चाहते हैं कि रिजल्ट कब आए। तो आप भी इस बात को ध्यान से सुन लीजिएगा, ध्यान से सुनेंगे तो आपके लिए भी कारगर होगा।
Press one for English के लिए दो दबाएं।
क्योंकि हिंदी भाषी है तो हम हिंदी में ही बात कर लेते हैं इनसे, ज्यादा अच्छा रहेगा। दो मिनट आपको वेट करना पड़ेगा, हमारी बातें उन तक पहुंचेंगी।
एक दबाएं। जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन दो दबाएं। कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के लिए तीन दबाएं।
हेलो।
हेलो
आफ्टरनून जी।
जी सर, आप एनटीए ऑफिस से बोल रहे हैं?
हाँ जी, एनटीए ऑफिस से बोल रहे हैं, बताइए आपकी क्या सहायता कर
जी सर, आ, मुझे एक जानकारी ये चाहिए थी कि आज तेईस जुलाई, पच्चीस जुलाई हो चुका है और अभी तक फाइनल आंसर की यूजी की नहीं आई है और ना ही अभी रिजल्ट का कोई अपडेट आ रहा है। तो क्या आप मुझे ये बताने का कष्ट करेंगे कि कब तक आने की संभावना है?
सर अभी मैं कंफर्म नहीं कर पाऊँगा, result डिपार्टमेंट तक आपका कंसर्न आगे हाईलाइट है। अभी कोशिश की जा रही है आपको जल्दी से जल्दी result अपडेट किया जाएगा, अभी वेट कर।
सर मैं बस इतना आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप कंफर्म नहीं हो पाएंगे तो बच्चों के भविष्य कैसे कंफर्म होंगे?
देखिए result डिपार्टमेंट तक आपकी बात शेयर कर चुके हैं अभी।
सर आपको भी तो उसी चीज़ के लिए बैठाया गया, ये बताइए आप। आप लोगों का काम अगर यही होगा, अगर आप ये बोलेंगे कि कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं, कब तक आएगा, ये बता दीजिए ना, इस वीक में आने की संभावना है क्या, ये लास्ट वीक तक जाते जाते?
तो कंफर्म मैं कोई भी ऐसा बता पाऊंगा, अब आपको वेट करना होगा जैसे
वेट तो सर हम 19 जुलाई, वेट तो सर हम 30 जून से कर रहे हैं, 30 जून को आपने अपडेट दिया था। अब आप डेट में, अब आप लोग डेट में ही ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं कि अब डेट आएगा, अब आगे डेट आएगा, इंतजार की घड़ियां समाप्त होती जा रही हैं। क्या चाहते हैं कि मतलब बच्चे अब हमारा सीयूईटी का result देखें?
अभी वेट करना होगा सर।
सर इंतजार की घड़ी इतनी लंबी होती है, सुनाए थे लेकिन इतनी लंबी होती है ये महसूस आज हो रहा है आपसे बात करके। सर इस तरीके से देखिए, अगर मेरी बातें आप पहुंचा पाए सही जगह पर तो पहुंचाइए और उनको बोलिए, उनको अगर रिकॉर्डिंग तो होती ही होगी ना, तो उन तक पहुंचाइए और उनको बताइए कि इस तरीके से बच्चा, कोई भी बच्चा हो सर, वो बच्चा होता है और उसका भविष्य बर्बाद करने का किसी को अधिकार नहीं है। अगर आप सेशन लेट करेंगे, बच्चे के ऊपर मेंटली कितना प्रेशर होता है वो बच्चा समझ सकता है। एसी में बैठ करके थोड़ा मुश्किल होता है समझना इन चीज़ों को।
मैं आपकी बात समझ पा रहा हूँ, आपका कंसर्न ऑलरेडी result डिपार्टमेंट तक शेयर कर चुके हैं, कोशिश की जा रही है जल्दी से जल्दी आपको result दिया जाएगा।
सर आपकी कोशिश थोड़ा और ज़्यादा जल्दी होगी तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि कोशिश तो करते करते आज सर लगभग एक महीने से ज़्यादा समय बीतने जा रहा है।
सर प्लीज़ आप अभी वेट कर लीजिए।
सर ये कंप्लेन जो है मेरी रेज़ करिएगा, मेरे नाम से, मेरा नाम नीतीश है, आप रेज़ करिए और कंप्लेन पहुंचाइए। वॉइस रिकॉर्डिंग भी पहुंचा सकते हैं तो जहां तक पहुंचाइए, ताकि कुछ तो समझ में आए ताकि result कितना ज़रूरी है हमारे लिए।
ओके।
ठीक है सर, ओके। तो आपने देखा, सुन लिया, क्या ना इंतजार करिए, कितना इंतजार करिए ये पता नहीं है। हो सकता है, मैंने तो बोला भाई कि मेरे बच्चे जो हैं वो result देखेंगे, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो वो भी कर लीजिए। खैर यही कर सकते हैं ये लोग, इंतजार करिए, क्योंकि इनके पास डेट में घुमाने के अलावा कोई रास्ता बचा नहीं है। ये वीडियोस मैं इसीलिए लेके आया था ताकि मैं अगर आपसे कहूंगा कि बच्चे ने कहा या मैंने बात किया तो आपको लगेगा हो सकता है बस ऐसे ही आके बोल देते हूं आपसे, बस यकीन मानिए मैं सच में, हम लोग बहुत परेशान हैं। इसीलिए मैंने आपसे डायरेक्ट आपको सुनवाना चाहा कि आप उनकी आवाज खुद सुन लीजिए कि वो क्या कहना चाहते हैं। एक तो पहले आवाज ही नहीं निकल रही है, इतना दबाव result का है कि आवाज निकल नहीं पा रही है, ठीक है। दूसरी चीज, अगर हम इनकी बातों से इतर हटकर जरा अखबारों की तरफ जाएंगे, जो लोग बार बार अखबारों का वो देते हैं, इनको देखिए, इन्होंने लिखा है टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा है कि सीयूटी का रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर करेगा इस वीक में लास्ट तक। इतना श्योर ये है, लेकिन उस ऑफिस में बैठा हुआ व्यक्ति श्योर नहीं है। दूसरे अखबार कटिंग पे जाएंगे तो उन्होंने कहा है कि जल्दी ही आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा। भाई वो तो हमको भी पता है जल्दी ही आ जाएगा, ठीक है, लेकिन ये बताना नहीं चाह रहे हैं कि kab aayega. तो इस तारीखों के बीच में हमें घुमाया जा रहा है, आपको भी घुमाया जा रहा है। हम और आप पेंडुलम की तरह झूल रहे हैं और पता नहीं कब तक झूलेंगे। मैं आज इसलिए आया क्योंकि मैंने 23 तारीख को वीडियो बनाया था और मुझे पता था, मुझे लग रहा था कि आज आपका फाइनल आंसर की आ जाना चाहिए, बट अभी तक नहीं आया, ठीक है। पर कोई बात नहीं, निश्चिंत रहना है हमें। देखिए मैं, मेरे बच्चे कमेंट करते हैं सर कितना धैर्य रखें, कब तक रखें। मेरे लाल, मैंने तब भी कहा था कि 30 तारीख तक हमें इंतजार करना होगा। वहीं से हमारे रास्ते धीरे धीरे धुंधले क्लियर होने लगेंगे। आपका कहीं एडमिशन हो रहा है तो कोशिश करिए कि, अ, रजिस्ट्रेशन करके या एडमिशन करके किसी तरीके से अपना एडमिशन वहां रोके रहिए। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आप सीयूटी के लिए थोड़ा वेट करिए। बाकी किसी चीज के लिए हमारा जो व्हाट्सएप चैनल है उससे आप जुड़ जाइए ताकि हम आपकी प्रॉब्लम सुन पाएं। और दूसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अगर काउंसलिंग के लिए परेशान नहीं होना है, आपको कहीं जाना नहीं है काउंसलिंग के लिए, क्योंकि Basic Siksha जो है वो फ्री काउंसलिंग सेशन लेकर के आपके लिए आ रहा है। पूरी डिटेल वीडियोस के माध्यम से आपसे शाम को कल बात होगी तो बताया जाएगा। बाकी कम्युनिटी में पोस्ट है फ्री काउंसलिंग की, आप उसको देख सकते हैं। हम फ्री में आपकी सारी काउंसलिंग प्रोसेस को देखेंगे, समझेंगे और आपको सही तरीके से कैसे आप अच्छे यूनिवर्सिटी में जा पाएं बताएंगे। हमने आपसे बार-बार वादा किया है कि हम आपके लिए ही खड़े हैं, आपके लिए ही लड़े हैं और आपके लिए ही चलेंगे। तो यकीन मानिए हमारा, हमारे साथ बने रहिए, धैर्य रखिए, क्योंकि धैर्य ही एक ऐसी चीज है जो हमें हमारे मंजिल तक पहुंचा सकती है मेरे लाल। बाकी कोई भी दिक्कत होगी आप हमारे उस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज फोन कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप अपनी बातें पिन कर दीजिएगा और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि मेरा वीडियोस जो मैंने बातें बोली हैं, जो मैंने आपसे कही हैं, वो आपको कैसी लगी, ठीक है। आपके अगर मन में थोड़ा सा धैर्य और पैदा हुआ होगा तो उसके लिए भी बताइएगा गुरुदेव आपसे आपकी बातें सुन के लगा है कि थोड़ा और इंतजार कर लेना चाहिए। आपके कमेंट्स मैं पढ़ता हूं और वही मुझे ताकत देती है ताकि मैं आपसे मिल पाऊं, आपसे बातें कर पाऊं। थैंक यू सो मच। जय।